नमस्कार साथियों, आपका channel R K one zero five में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं तुलनात्मक मापनी पर। तुलनात्मक मापनी वह होती है जिसमें अपने दो माप प्रणालियों की जो इकाइयाँ हैं, उनकी आपस में तुलना करते हैं। जैसे कि एक ब्रिटिश माप प्रणाली, मील और furlong, और दूसरी क्या होगी, मान लो किलोमीटर और hectometre. तो इसी प्रकार से अपने अगर कोई उस तरफ़ गज है तो इस तरफ़ क्या होगा, मीटर। तो दो विभिन्न भिन्न माप प्रणालियों की जो इकाइयाँ हैं, इनको एक ही डायग्राम शीट पे दिखाना और आपस में तुलना करना, तो ये कहलाती है तुलनात्मक मापनी। आपके सामने प्रश्न है, निरूपक भिन्न एक अनुपात तिरसठ हजार तीन सौ साठ पर एक तुलनात्मक मापनी की रचना करो, जिसमें किलोमीटर व hectometre एवं मील व furlong में दूरी पढ़ी जा सके। तो निरूपक भिन्न कितना दिया है, आर एफ एक अनुपात तिरसठ हजार तीन सौ साठ। तो किलोमीटर hectometre एक तरफ है और एक तरफ मील और furlong है, तो पता ही चल रहा है इनको देख के कि ये तुलनात्मक मापनी है। अब इसे हल करते हैं। पहले हल उसमें करेंगे जिसकी ये माप प्रणाली लग, ये इकाई जिसकी लगती है, कौन सी माप प्रणाली की है, तो आप ये तिरसठ हजार तीन सौ साठ को देख के पहचान सकते हो कि एक मील के अंदर तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच होते हैं। तो उसी में हल करोगे, यानी कि सिंपल भाषा में कहें तो पहले आसान वाली को हल कर लो, यानी कि क्वेश्चन जहाँ पे आपको हल करना है वहाँ पे तो आपको आसान वाला पहले हल करना है, और जहाँ डायग्राम शीट की बात आती है तो पहले आपको तुलनात्मक मापने में कठिन वाला बनाना है। तो अपने हल करते हैं किसको, तिरसठ हजार तीन सौ साठ को इंच यानी कि मील में मानकर, यानी कि ब्रिटिश माप प्रणाली में मानकर। अब देखिए मानचित्र का एक इंच प्रदर्शित करता है धरातल का कितना, तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच, ये मैंने लिख दिया। इसलिए मानचित्र का छह इंच, छह इंच यानी स्केल जितनी लंबी रेखा खींचनी है आपको, ठीक है, डायग्राम शीट पे छह इंच खींचोगे, यहाँ छह इंच लिखा है तो छह इंच प्रदर्शित करेगा धरातल का कितना, तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंटू में छह, यानी नॉर्मल सी बात है जब एक इंच प्रदर्शित करता है तिरसठ हजार तीन सौ साठ तो छह इंच इसके छह गुना करेगा, तो तिरसठ हजार इंटू में छह आंसर आया तीन लाख अस्सी हजार एक सौ साठ इंच। अब ये संख्या इंच में और अपने को इंच को बदलना पड़ेगा जो माप प्रणाली के अंदर दोनों में से बड़ी इकाई है, furlong और मील दिया हुआ है, हो सकता है कहीं कहीं अकेला मील भी दिया हो, यानी किलोमीटर और मील में पड़े ऐसा लिखा होता है कई कई बार। तो आप furlong और मील, मतलब मील बड़ा है तो मील में कितने इंच होते हैं इस संख्या के नीचे लिख देने हैं। तो इंच को मील में बदलने पर तीन लाख अस्सी हजार एक सौ साठ बटा में तिरसठ हजार तीन सौ साठ, तो इसे आपस में जब काटेंगे तो आंसर आएगा छह मील, यानी छह आंसर आएगा और वो क्या हो जाएगा मील, यानी कि छह इंच की रेखा, छह इंच की रेखा छह मील को प्रदर्शित करेगी। तो यहाँ तक तो हमने हल कर लिया। अब इसे अपने मैट्रिक प्रणाली मानकर आगे हल करेंगे।
अब देखिए <coughs> सॉरी अब देखिए मानचित्र का एक सेमी प्रदर्शित करता है धरातल का कितना? तिरसठ हजार तीन सौ साठ सेमी। तो इसी को अपने क्या है इस बार सेमी में मान लेंगे कि मानचित्र का एक सेमी प्रदर्शित करता है धरातल का कितना? तिरसठ हजार तीन सौ साठ सेमी। ये लाइन आपने लिख देनी है। इसके बाद में आप सेकंड लाइन लिखोगे, इसलिए मानचित्र का पंद्रह सेमी, तो एक तरफ स्केल के अंदर छह इंच होता है तो दूसरी तरफ पंद्रह सेमी इनको आदर्श माना जाता है। तो यहाँ पंद्रह सेमी लिखो, नहीं तो आप चौदह लिखो, तेरह लिखो, जो भी लिखनी है लिखो, उतनी लंबी रेखा आपको डायग्राम शीट पे खींचनी पड़ेगी। तो मैंने लिखा पंद्रह सेमी प्रदर्शित करेगा धरातल कितना? तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंटू में पंद्रह, यानी कि एक सेमी जब तिरसठ हजार तीन सौ साठ को करेगा तो पंद्रह सेमी इसका पंद्रह गुना यानी कि नौ लाख पचास हजार चार सौ सेमी को प्रदर्शित करेगा। अब सेमी दिया गया है, लेकिन सेमी को बदलना है किसमें? किलोमीटर में। तो किलोमीटर में बदलने के लिए आप क्या करोगे, नौ लाख पचास हजार चार सौ बटा में एक किलोमीटर के अंदर, एक किलोमीटर के अंदर सेंटीमीटर कितने होते हैं, तो एक लाख, तो काटा तो नौ पॉइंट पांच जीरो। हमने किलोमीटर में ही क्यों बदला, क्योंकि प्रश्न में दिया हुआ है किलोमीटर और hectometre, तो मैट्रिक मान के चलेंगे तो अपने इसमें दोनों में से बड़ा कौन सा है, किलोमीटर, तो किलोमीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो किलोमीटर के अंदर सेमी कितने होते हैं, तो ये एक लाख, तो काटा तो यहाँ पे पॉइंट लग गया, तो नौ पॉइंट पांच किलोमीटर आंसर आया है। लेकिन नौ पॉइंट पांच किलोमीटर पूर्णांक नहीं है। जैसे याद है ना आपको, यहाँ पे छह मील आंसर आया था, तो छह तो पूर्णांक है, इसमें कोई पॉइंट तो नहीं लगा हुआ, लेकिन यहाँ पे पॉइंट लगा हुआ है, तो ये नौ पॉइंट पांच जीरो पूर्णांक नहीं है। अपने को पूर्णांक अब मानना पड़ेगा। सिर्फ तीन चार स्टेप और हैं और अपने को ये प्रश्न हल हो जाएगा अपना, ठीक है। तो नौ पॉइंट पांच जीरो पूर्णांक नहीं है, अतः पूर्णांक होगा कितना, आप नौ मानो या दस मानो, दोनों में से आपको एक मान लेना है, ठीक है। तो नौ और दस नजदीकी है इसका, तो कुछ दस मानते हैं, अपने इसको घटा ही लेते हैं, क्योंकि अपने को बार बार ये जो लार्ज स्केल है वो इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। तो स्मॉल स्केल में क्योंकि जब साढ़े नौ से नौ पे ला रहे हैं तो रेखा भी क्या पंद्रह सेमी से कुछ घट जाएगी, ठीक है। तो देखिए नौ पॉइंट पांच जीरो किलोमीटर को प्रदर्शित करने वाली रेखा की लंबाई कितनी है, पंद्रह सेमी। नौ पॉइंट पांच जीरो रेखा की लंबाई कितनी है, पंद्रह सेमी। देखो नौ पॉइंट पंद्रह सेमी की रेखा नौ पॉइंट पांच किलोमीटर को प्रदर्शित कर रही है। तो अपने नौ पॉइंट पांच किमी की रेखा यानी किलोमीटर को प्रदर्शित करने के लिए रेखा कितनी, कितनी है, लंबाई कितनी है, तो पंद्रह सेमी। इसलिए एक किलोमीटर को प्रदर्शित करने वाली रेखा की लंबाई कितनी होगी, तो पंद्रह बटा में नौ पॉइंट पांच जीरो लिख देना। फिर कितना माना था पूर्णांक, नौ, तो नौ किलोमीटर को प्रदर्शित करने वाली रेखा की लंबाई होगी, तो इसके इंटू में नौ लगा देना, यानी कि पंद्रह बटा में नौ पॉइंट पांच इंटू में नौ। जब इसे हल किया हमने तो पंद्रह निम्मा एक सौ पैंतीस बटा में नौ पॉइंट पाँच, इसे हल किया तो चौदह पॉइंट दो एक सेमी आंसर आ गया। अब यहाँ पे ये क्या है, रेखा की लंबाई है सेंटीमीटर में, जो कितने को दर्शा रही है, नौ किलोमीटर को दर्शा रही है। इसमें कोई कंफ्यूजन आपको नहीं रखनी है। जो आपके सामने ये चौदह पॉइंट दो एक है, ये आपके लिए किलोमीटर नहीं होगा, ये आपको सेंटीमीटर में रेखा प्राप्त हुई है इस बार, क्योंकि किलोमीटर तो यहीं प्राप्त हो गया था इस जगह नौ पॉइंट पांच जो पूर्णांक नहीं था, जिसको पंद्रह सेमी की रेखा प्रदर्शित कर रही थी। अब नौ किलोमीटर पूर्णांक मान लिया तो रेखा छोटी बड़ी होगी ना, इसीलिए हमने क्या है छोटी की है, क्योंकि नौ पॉइंट पांच की जगह हमने नौ माना है तो रेखा भी घटकर पंद्रह सेमी के बजाय चौदह पॉइंट दो एक सेमी पर आ गई है। तो अब अपने डायग्राम शीट की ओर चलते हैं। तो इसी के बाद में डायग्राम शीट होगी आपके पास, और डायग्राम शीट पे सबसे पहले आपने बताया था मैंने कठिन जो हल हुआ था, तो कठिन दोनों में से लंबा चल के हल कौन सा हुआ था, ये वाला, आसान वाला ये वाला। अब क्यों कठिन वाले को पहले बनाएंगे, ये अभी आगे बनाते हुए बताते हैं आपको। तो आपने डायग्राम शीट पे चौदह पॉइंट दो एक सेमी की लंबी रेखा खींच लेनी है। या तो डायग्राम शीट देखो ऊपर तो हेडिंग के लिए जगह छोड़ना ही छोड़ना है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे COMPARATIVE SCALE लिखा आएगा, यहाँ पे उसका निरूपक भी लिखा आएगा। तो आपने या तो यहाँ से स्टार्ट करना है स्केल एक, और दूसरा इस सीट के यहाँ पे नीचे की तरफ करना, या पहले नीचे पे यहाँ पर बना लो, एक दूसरा ऊपर बन जाएगा। तो दोनों के लिए आप पहले से ही जगह सुनिश्चित कर लेंगे। तो मैं चलो यहाँ नीचे की ओर, चलो यहाँ ऊपर की तरफ बनाते हैं, ठीक है, थोड़ा सा हो जाता कई बार। तो ये मैं ऊपर की तरफ यहाँ बना लेता हूं। इसमें आपने कितनी लंबी रेखा खींचनी है, तो आपने चौदह पॉइंट दो एक रेखा खींच लेनी है। तो मैं यहाँ शून्य से स्टार्ट कर रहा हूं, शून्य से लग के कितनी चौदह पॉइंट दो एक, यानी चौदह पॉइंट दो के पास ही ये रुक जाएगी। तो चौदह पॉइंट दो की रेखा आपने खींच ली है। अब आपने इसको कितने भागों में बांटना है, तो आपको इसको भागों में बांटना है, यानी कि कितने किलोमीटर दर्शाने हैं, तो इसको नौ किलोमीटर दर्शाने हैं इस पे। अब नौ किलोमीटर के लिए आप या तो ऊपर आठ निशान लगाएंगे, ठीक है, एक ये मेथड है इसका जिसका मैं इस्तेमाल करता हूं नॉर्मली। तो आठ निशान बिल्कुल ऊपर की तरफ, तो हाफ हाफ सेमी के लगा लेते हैं, ठीक है। तो हाफ, एक, सात, आठ, तो नौ दर्शाने थे तो मैंने आठ निशान ऊपर, और ऐसे ही लंबवत रेखा मैंने यहां से नीचे की ओर खींच देनी है। तो इसमें भी मैंने हाफ हाफ पे निशान लगाने हैं।
देखिए, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ कंप्लीट हो चुके हैं। अब यहाँ से इसको मिलाएँगे, देखते हैं मिलता है या नहीं। हाँ मिल जाएगा, इसी स्केल से काम चला लेते हैं। तो आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक, आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक, आपने यहाँ से यहाँ तक, आपने यहाँ से यहाँ तक। आपने ये आठ निशान इस पे लगाए थे आपस में इस प्रकार से, सबसे पहले निशान को सबसे लास्ट वाले, ऐसे करते करते आपने सभी निशानों को आपस में मिला देना है। अब आपने जितने भी ये भाग हैं इनको ऊपर की तरफ उठाना है। तो मैं फिलहाल ये देख लेता हूँ कि ये दो सेमी हमेशा ही मैं मापक की चौड़ाई मानता हूँ कि इतनी तो रखा करो, ठीक है। तो यहाँ पे एक डॉट लगा लेता हूँ कि दो सेमी पे लग जाए, और यहाँ पे एक दो तीन चार यानी कि हाफ हाफ सेमी पे लगे हैं। तो ये दो सेमी पे चौथा निशान लगा हुआ था मेरा, दो सेमी इस तरफ भी उठा के मैंने इसमें मिला दिया, ठीक है। तो कितना था ये, चौदह पॉइंट दो, चौदह पॉइंट दो, शुक्र है ये पूरा ही लगा है। अब मैं इसको यहाँ से मिला देता हूँ और एक सेमी पर भी एक निशान लगाता हूँ इसको मापक का रूप ये। अब आपने जितने भी यहाँ पे डॉट काटा है, आपने मतलब जहाँ भी काटा है वहाँ पे ये डॉट लगा दोगे। आपने ये निशान यहाँ पे लगा देने हैं।
ज़ीरो। पहला भाग जो है यहाँ पे आप लिखोगे ज़ीरो, एक बॉक्स खाली छोड़ा जाता है। यहाँ पे आपको लिखना है कितने किलोमीटर है, तो टोटल नौ किलोमीटर था। पहला भाग छोड़ के यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, तो यहाँ पर क्या है, किलोमीटर आएगा। और इस तरफ़ आपने यहाँ पे क्या दर्शाना है, किलोमीटर से छोटा होता है hectometre, तो एक किलोमीटर यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ तक भी क्या है, एक किलोमीटर ही होगा। तो इसमें आपको hectometre दर्शाने हैं, तो आप डायरेक्ट, अब इसमें कोई विशेष तो है नहीं, तो अपने इसमें दो ही भाग, इसके दो भाग करने के लिए एक और दो निशान ऊपर की तरफ़ मारने और एक और दो निशान यहाँ पे नीचे की तरफ़ हाफ हाफ सेमी के लगा देने हैं। एक, दो, दो निशान लगाए, जहाँ पर ये काटा वहाँ से हमने बिल्कुल लंबवत ऊपर की तरफ़ ये निशान लगा दिए हैं। अब शून्य से शून्य को अपने नीचे एक तरफ़ उतार लेते हैं, तो ये मैंने नीचे की तरफ़ इसको उतार लिया है। तो शून्य के लिए सीधी लंबी रेखा खींच देनी है और ये बिल्कुल आसान है। इसमें क्या था, आसान वाला मैंने बताया था कि बाद में बनाना है, तो इसलिए बताया था कि छह इंच की रेखा छह मील को प्रदर्शित करती है, और यहाँ पे क्या है, छह इंच है ये और छह मील को प्रदर्शित करेगा, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छह, तो यानी एक इंच एक मील। अब आपने क्या करना है, पहला बॉक्स कहाँ बनेगा, एक इंच पर ही बनेगा, तो पहला बॉक्स आप यहाँ पे बना दीजिए, ठीक है। तो पहला बॉक्स शून्य को शून्य से, यानी इधर को नहीं मिलाना, पहले पहले एक पे इस शून्य को मिलाना, ताकि अपने को पहले ही पता होना चाहिए इसमें कि ये रेखा के शून्य पे मिलेगी। तो यहाँ पे ऐसे छह इंच की रेखा मैंने खींच दी, ठीक है। अब इसको मैंने यहाँ से दो सेमी हमेशा ही चौड़ाई रखता हूँ, तो ये मैंने दो सेमी रख ली। इसको भी यहाँ से दो सेमी की चौड़ाई दे देते हैं। पहले ये एक्स्ट्रा है तो इसको थोड़ा सा मिटा लेते हैं। अब यहाँ से इसको दो सेमी रख लिया। अब इसको यहाँ से लेकर यहाँ तक हमने इसको मिला लिया है, तो यहाँ से लेकर हमने इसे एक बार फिलहाल मिला लेते हैं और इसको मापक का रूप देते हैं। बिल्कुल हाफ में से ही आपने इसको मापक का रूप दे देना है। प्रत्येक एक एक इंच पे आपने निशान लगाने हैं। यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, चार। यहाँ से यहाँ ऊपर की तरफ़ इसको उठा देना है। बिल्कुल लंबवत रखिएगा और ये मापक बनके आपके सामने तैयार है। तो पूरा का पूरा इस प्रकार से इसको कंप्लीट कर लेना। हाँ इसमें फिल करना आपने यहाँ पे क्या आएगा, शून्य से शून्य मिलाना है, ठीक है। तो यहाँ पे छह इंच छह मील को दर्शा रहा था, तो यहाँ पे मैं लिखूँगा एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो ये क्या होगा, mile, M I L E, mile. Mile से छोटा क्या होता है, furlong. तो इसमें क्या है, आपने हाफ पे निशान लगाना है और इसको मापक का रूप दे देना है। तो यहाँ पे आप देखो एक मील है ये यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो ये क्या होगा, एक मील, यानी एक मील में क्या होते हैं, आठ furlong होते हैं। तो मैंने चार और आठ जो है furlong में इसे बांट दिया है। तो आपके सामने ये तुलनात्मक मापनी बनके तैयार है। तो अगर वीडियो से कुछ आपको समझ आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।